वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram channel ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, Indian history के लिस्टिंग वाले इस पीडीएफ को हम लोग कवर अप कर रहे हैं। ये इतना इंपॉर्टेंट है कि हर एक वीडियो के अंदर से एक क्वेश्चन आपको 100% देखने को मिलेगा। तो ये जो लिस्टिंग वाली जितने भी वीडियोस आ रहे हैं, किसी वीडियो को छोड़िए मत, हर एक वीडियो को कंप्लीट देखिए और अपने माइक्रो नोट्स ज़रूर बनाते चलिए, ठीक है। सो उसी क्रम में आज जो ये वीडियो है इसको भी पूरा देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है ये। अभी जो आपका चौदह तारीख को पेपर है उसमें मॉडर्न Indian history, सो जो पूछा ही जाता है उसको यहाँ पर हम लोग कवर अप कर रहे हैं। सो आइए शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को। शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर जो हम लिस्ट कवर अप करेंगे इसमें हम बात कर रहे हैं महत्वपूर्ण हस्तियों के जो वास्तविक नाम थे, रियल नेम, उनके बारे में। लोकप्रिय नाम क्या था और वास्तविक नाम क्या था। ये लीक से हटके क्वेश्चन हैं जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे अगर हम वाल्मीकि की बात करें तो वाल्मीकि का जो रियल नेम था वो क्या था, रत्नाकर। चैतन्य महाप्रभु की बात करें, इनका रियल नेम क्या था, विशंभर। गुरु अंगद देव की बात करें तो इनका नाम क्या था, भाई लहना। अच्छा, थोड़ा सा यहाँ पर इसको बड़ा कर लेते हैं ताकि ईजिली आप यहाँ पर देख पाएँ चीज़ों को, ठीक है। चलो इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करें किसकी, रामकृष्ण परमहंस की। इनका नाम क्या था, गदाधर चट्टोपाध्याय। तो अभी हमने क्या देखा, वाल्मीकि का नाम क्या है, रत्नाकर। विशंभर ये नाम किसका है, चैतन्य महाप्रभु का। गुरु अंगद देव की बात करें, भाई लहना इनका नाम है। गदाधर चट्टोपाध्याय ये नाम है रामकृष्ण परमहंस का। स्वामी विवेकानंद की बात करें, नरेंद्र नाथ दत्त इनका रियल नेम था। नाना फडणवीस की बात करें तो इनका रियल नेम था बालाजी जनार्दन भानु। तात्या टोपे की बात करें, इनका नाम था रामचंद्र पांडुरंग टोपे। रानी लक्ष्मीबाई ये तो सबको पता होगा, मणिकर्णिका इनका नाम था। तानसेन का भी आपने नाम 100% सुना होगा, रामतनु पांडे कई बार एग्जामिनेशन में आ चुका है। बीरबल की बात करें, महेश दास, इनका भी एग्जामिनेशन में सेवरल टाइम्स पूछा गया है, तो ये भी मुझे लगता है कि आपको यहाँ पर याद होगा। इसके बाद मदर टेरेसा की बात करें, मदर टेरेसा का रियल नेम क्या था, एग्रेस गोंगशे गोंगशे बोजीशु। इसके बाद सिस्टर नवेदिता का रियल नेम क्या था, मार्गरेट एलिजाबेथ नोबेल। मीरबेन की बात करें तो इनका नाम क्या था, मेडलिन स्लेड। मुंशी प्रेमचंद्र, ये नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है भैया, इनका याद रखिएगा, धनपत राय, ये इनका रियल नेम था। इसके बाद आगे हम बात करें किसकी, गुलजार। गुलजार साहब का जो रियल नेम था वो क्या था आपका, संपूर्ण सिंह कालरा। रविशंकर की बात करें, इनका नाम क्या है, रोविंद्रो शंकर चौधरी। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, इनकी बात करें तो इनका नाम क्या है, रियल नेम जो था मोहिउद्दीन अहमद।
नक्श लयालपुरी, इनका जो रियल नेम था वो था जसवंत राय शर्मा। बिरजू महाराज का रियल नेम क्या है? ब्रजमोहन मिश्र। बाबा रामदेव रियल नेम क्या है? रामकृष्ण यादव। बाबा आमटे की बात करें तो मुरलीधर देवीदास आमटे। मिर्ज़ा गालिब, इनका रियल नेम क्या था? मिर्ज़ा असदुल्ला बेग खान। विनोबा भावे की बात करें, रियल नेम क्या है? विनायक नरहरि भावे। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें Amir Khusro which is very important तो इनका नाम क्या है? अबुल हसन यामिनुद्दीन खुसरो। फिराक गोरखपुरी, रघुपति सहाय, ये इनका नाम है। स्वामी अग्निवेश, इनका नाम क्या था? श्याम वैधा राव, ठीक है। इसके बाद सत्य साईं बाबा की बात करें तो इनका नाम था सत्यनारायण राजू। ये वो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ हैं जिनके लोकप्रिय नाम कुछ और हैं, हम उन्हें किसी और नाम से जानते हैं और रियल नेम उनका कुछ और है, ठीक है। तो ये लिस्टिंग इसमें जो मेनली आप याद रखिएगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वाल्मीकि को याद रखिएगा, चैतन्य महाप्रभु, गुरु अंगद देव, रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद, नादा, नाना फडणवीस, तात्या टोपे, रानी लक्ष्मीबाई, तानसेन, बीरबल, इनको आप याद रखिएगा, मुंशी प्रेमचंद को याद रखिएगा। इसके बाद अबुल कलाम आज़ाद को यहाँ पर याद रखिएगा, बाबा आमटे को याद रखिएगा, मिर्ज़ा गालिब को याद रखिएगा, विनोबा भावे याद रखिए, अमीर खुसरो याद रखिए, और यहाँ पर बस इतना। इन इन नामों को आप ज़रूर ध्यान से पढ़िए। जैसे कि एक बार अगर मैं रिपीट करूं जल्दी जल्दी इन सबको, तो वाल्मीकि का नाम रत्नाकर, चैतन्य महाप्रभु का विशंबर, गुरु अंगद देव भाई लहना, रामकृष्ण परमहंस, गदाधर चट्टोपाध्याय, स्वामी विवेकानंद, नरेंद्र नाथ दत्त, नाना फडणवीस, बालाजी जनार्दन भानु, तात्या टोपे की बात करें रामचंद्र पांडुरंग टोपे, रानी लक्ष्मीबाई मणु मणिकर्णिका, तानसेन की बात करें रामतनु पांडे, वीरवल की बात करें महेश दास, मुंशी प्रेमचंद की बात करें धनपत राय, और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की बात करें मोहिउद्दीन अहमद, बाबा आमटे की बात करें तो मुरलीधर देवदास आमटे, मिर्ज़ा गालिब की बात करें तो मिर्ज़ा असदुल्ला बेग खान, विनोबा भावे की बात करें विनायक नरहरि भावे, और अमीर खुसरो की बात करें तो अबुल हसन यामिनुद्दीन खुसरो। ये नाम जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा तो मुझे लगता है हंड्रेड परसेंट इन्हीं के अंदर से आपसे पूछा जाएगा, इनको आप ज़रूर याद रखें, ठीक है। इसके बाद ये जो आप देख रहे हो, इसको हम ऑलरेडी कवर अप कर चुके हैं प्रीवियस वीडियो में, जिसमें हमने महत्वपूर्ण व्यक्तियों के उपनाम के बारे में बात करी थी, ठीक है। सो इसको हमने ऑलरेडी कवर अप किया हुआ है। नेक्स्ट लिस्टिंग पे देखते हैं। यहाँ पर जो ये बात करी गई है आधुनिक भारत के प्रसिद्ध अभियोग और केस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर कवर अप करिए, ठीक है। जैसे अगर हम बात करें अभियुक्त कौन था, तो अभियुक्त थे आपके बहादुर शाह जफर। अब इन पर आरोप क्या था? राजद्रोह का, क्योंकि इन्होंने पूरा बगावत को लीड करने के जो बात थी ना वो करी थी 1857 में।
तो राजद्रोह, षड्यंत्र, विद्रोह और अट्ठारह सत्तावन के विद्रोह में इनकी मतलब जो हत्याएँ हुई थी उस सब का इन पर केस चलाया गया बहादुर शाह ज़फ़र पर। अपराधी ठहराया गया इनको और रंगून निर्वासित कर दिया गया। इसके बाद नेक्स्ट बात करें सुरेंद्र नाथ बनर्जी की, तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी इन पर कलकत्ता उच्च न्यायालय में केस चला, न्यायालय की अवमानना का आरोप लगाया गया इन पर, ठीक है। बंगाली में उद्धत अपने लेख में, मतलब इन्होंने जो लेख लिखे बंगाली मैगजीन में, उसमें जो है अदालत की अवमानना का इन पर आरोप लगा था। दो साल का इनको कारावास जो था उसकी सजा सुनाई गई। पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा, जिसमें study material रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। सो, यहाँ पर बात करें बाल गंगाधर तिलक की, तो इनके बारे में आपको याद रखना है, तीन बार इनको सजा दी गई 1897, 1908 और 1916 में। इनके जो लेख थे, जो इन्हें केसरी में लिखे थे, तो उन लेखों में उत्तेजनात्मक लेख होने की वजह से इन पर ये सारी चीज़ें हुई। सबसे पहले इन्हें 18 महीने का कारावास दिया गया 1897 में। 1908 में इन पर राजद्रोह पूर्ण लेखों के कारण एक हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया गया और मांडले जेल में इनको निर्वासित किया गया 1908, ठीक है। और 1916 में इन्हें जेल की सज़ा नहीं दी गई, खाली इन्हें साधारण दंड देकर छोड़ दिया गया। सो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 1908 वाला ज़रूर याद रखिएगा। अलीपुर मुंबई अभियोग केस में अरविंद घोष और सैंतीस दूसरे लोग थे जिन पर मुकदमा चला। ये 1908 से 1909 यानी कि 1908 1909। इसमें मुजफ्फरनगर के कलेक्टर की हत्या का प्रयास, ये जो मेन केस था, इसमें विचाराधीन कैदी के रूप में एक साल का इन पर जो था, मतलब एक साल तक ये कैद में रहे थे विचाराधीन कैदी के रूप में। इसके बाद वी डी सावरकर, जो सबसे डिस्प्यूटेड पर्सनैलिटी है हिंदुस्तान की आज की डेट में, 1910 और जनवरी 1911, ठीक है, सरकार के विरुद्ध आक्रामक एवं उत्तेजनात्मक भाषण देने, हथियार एकत्रित करने और उन्हें विद्रोह के वितरित, विद्रोह के बीच वितरित करने का आरोप इनके ऊपर लगाया गया। अब क्रमशः दो बार आजीवन कारावास की सजा पचास साल तक की, और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय हेग ने भी उन्हें दोषी करार दिया था। दस वर्ष के लिए अंडमान जेल इनको भेजा गया था, वो एक अलग बात है, बाद में इन्होंने सॉरी वॉरी बोला था, ठीक है। सो 1911 से 1921, 10 साल तक का कारावास इन्हें जो है वो दिया गया था। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं महात्मा गांधी एवं शंकर लाल बैंकर, यंग इंडिया के प्रकाशक। 1922 में यंग इंडिया में ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध चार उत्तेजा, उत्तेजक लेख लिखने एवं प्रकाशित करने का आरोप लगा। छह वर्ष के कारावास की सजा सुनाई गई, लेकिन 1924 में ही इन्हें रिहा कर दिया गया। महात्मा गांधी पे कोई कैसे ही मतलब कितना ही कुछ कर सकता था, इतनी तो ब्रिटिश के अंदर भी पावर नहीं थी, पूरा देश उनके साथ में था, ठीक है। बहरहाल नेक्स्ट बात करते हैं मेरठ षड्यंत्र केस की, जिसमें इकतीस साम्यवादी उन पर केस चलाया गया। मार्च उन्नीस सौ उनतीस में ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध षड्यंत्र के लिए इन पर केस चला। आरोपियों को अलग प्रकार के दंड दिए गए, जो तीन वर्ष के कारावास से लेकर आजीवन कारावास तक का था, ठीक है। सो यहाँ तक अभी कवर अप करते हैं मेरठ षड्यंत्र केस। इसके बाद आगे हम देखेंगे और भी ये दो तीन केस हैं। इसके बाद ये जो शिष्टमंडल है इनको तुमने ऑलरेडी कवर अप किया हुआ है। दूसरी जो और लिस्टिंग है उसको भी कवर अप करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए, बार बार चीज़ों को रिवाइज जरूर करते रहिए। Thank you so much.